हेलो दोस्तों, आप सबका मैं स्वागत करता हूं Elliott wave Nifty YouTube channel पर। इस वीडियो पे हम देखने वाले हैं nifty पे वन मिनट का टाइम फ्रेम पे जो भी प्राइस एक्शन हुआ था उसको हम कैसे ट्रेड कर सकते थे as per Elliott wave theory and Fibonacci. और उसके साथ साथ और इस एडवांस प्राइस एक्शन थ्योरी के साथ साथ हम ये भी देखेंगे कि nifty का ऐसा वन डे का टाइम फ्रेम या वन आवर का भी टाइम फ्रेम पे जाकर हम ये देखेंगे कि ये वाला जो फॉल हो रहा था nifty पे, क्या nifty इसको रिकवर नेक्स्ट सेशन पे ही कर सकते हैं या फिर इधर से थोड़ा और नीचे जाने का संभावना है। तो चलिए शुरू करते हैं। पहले जो दोस्तों हमारे चैनल पे नए जुड़े हैं उन लोगों के लिए मैं बता देना चाहूँगा ये जो Elliott Wave theory है इसका बेसिक्स क्या होते हैं। Normally as per Elliott wave theory market ऐसे वन टू थ्री फोर फाइव ऐसे पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं, जिसके अंदर ये first wave, third wave and fifth wave होता है आपका मेन ट्रेंड, और ये second wave and fourth wave होता है आपका एक प्रॉफिट बुकिंग यानी कि एक रिट्रेसमेंट जोन, जिसके अंदर नॉर्मली ए बी सी तीन सब वेव्स रहते हैं और उसका उल्टी तरफ ये मेन ट्रेंड के अंदर पांच सब वेव्स रहते हैं। मोटा मोटा बात यह है कि मार्केट पांच सब वेव पे आगे बढ़ते हैं, तीन सब वेव पे नीचे आते हैं और एक मार्केट का साइकिल देन कंप्लीट होते हैं। तभी चलिए हमारा मेन चार्ट पे चलते हैं। तो आज मैं पहले स्टार्ट करना चाहूँगा nifty का टू आवर का टाइम फ्रेम से। इससे पहले मैं जैसे कि आप लोगों को बता रहा था कि nifty इधर से वन टू थ्री फोर फाइव ऐसा कर सकते हैं और दूसरा एक पॉसिबिलिटी है कि ये ए, ये हो गया आपका बी एंड ए जो है ये पूरा का पूरा सी हो रहे हैं। तो चाहे ये सी हो या ये थर्ड हो, ये मैटर नहीं है। मैटर ये है कि इधर पांच सब वेव पे आगे बढ़ेगा और ये पांच सब वेव क्या कंप्लीट हो चुके हैं या नहीं। तो इधर जो मुझे दिख रहा है कि ये वन टू थ्री हो गया, फोर हो गया, अब ये फाइव के लिए आगे बढ़ रहे हैं। तो इसके लिए मैं वन आवर का टाइम फ्रेम पे जाना चाहूँगा। तो इधर जो होते हुए मुझे नजर आ रहे हैं कि मोस्ट प्रॉब्ली ये आपका वन हो गया, टू हो गया, ये जो है ये आपका मोस्ट प्रॉब्ली थर्ड हो गया, देन ये फोर्थ के लिए आ रहे हैं। और इधर से मुझे लग रहा है कि ये फिफ्थ के, ये वाला जो फिफ्थ है उसके अंदर का जो पांच सब वेव है ये वन टू थ्री हो गया, ये फोर, ये फाइव के लिए मार्केट शायद और भी थोड़ा ऊपर जाएगा। और उसके पीछे क्या कारण है उसके लिए मैं ये वाला छोटा जो राइस है, क्यों मैं इधर ही थर्ड जो है इस, इस थर्ड को मैं इधर मार्क करके इस फोर्थ को इधर एंड ये वाला जो फिफ्थ होगा इसको मैं इधर क्यों नहीं मार्क कर रहा हूँ वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। और उसके लिए ये वाला जो टाइम फ्रेम है, छोटा टाइम फ्रेम यानी कि पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पे जाकर हमको देखना पड़ेगा। तो चलिए अभी वो देखते हैं। तो अभी हम चले हैं nifty का पंद्रह मिनट का टाइम फ्रेम पर। इधर ये वाला जो फॉल था जिसको मैं पिछला दिन मार्क कर रहा था कुछ इस तरीके से कि ये जो है ये हमारा ए बी सी हो गया। इधर मैं अलग से मार्क नहीं कर रहा हूँ, नहीं तो क्लाटर्ड अप हो जाएगा चार्ट, तो इसीलिए मैं इसको ए बी सी बस इधर दिखा रहा हूँ जो पिछला दिन हमारा मार्किंग था। देन इधर से मार्केट अप साइड पे जा रहा था, तब हमारा एक्सपेक्टेशन था क्या कि इधर से मार्केट में भी वन टू थ्री फोर फाइव करेगा। बट ये वाला जो पार्ट है इसको मैं और भी छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर दिखाऊंगा, बट अभी के लिए जो मुझे दिख रहा है कि मोस्ट प्रॉब्ली ये तीन सब पे हो सकते हैं। ओके, तो ये वाला जो जगह है इसीलिए मैं पहला जो ए बी सी मिलाकर, जो जब मार्केट ऐसे A B C A B C करते हैं तो पहला ए बी सी मिलाकर हम डब्लू, दूसरा ए बी सी मिलाकर हम एक्स एंड तीसरा जो ए बी सी होगा इसको मिलाकर हम क्या मार्क करते हैं वाई।
राइट। ऐसा एक कॉम्प्लेक्स करेक्शन में भी हम मार्क कर सकते हैं इस पार्टिकुलर जगह पे। और क्यों मैं इसको डब्ल्यू एक्स वाई मार्क कर रहा हूँ, क्योंकि फिबोनाची वाइज अगर आप देखें तो ये वाला जो एक्स है ये है आपका डब्ल्यू का 1.27% या उससे भी थोड़ा कम पे हो गए हैं, राइट। जो एक्चुअली इधर अगर ए बी सी जब एक इरेगुलर फ्लैट होते हैं तो उसका जो रिलेशन रहते हैं लगभग सेम ही रहते हैं डब्ल्यू एक्स वाई पर भी। तो इधर भी आप अगर देखना चाहेंगे तो मोस्ट प्रॉब्ली ये ए बी सी जो है ऐसा ही कुछ करने का कोशिश कर रहे हैं, जो एक्चुअली ए बी सी नहीं डब्ल्यू एक्स वाई, क्योंकि एक कॉम्प्लेक्स पैटर्न ऐसा ही कुछ बन रहे हैं, तो इसीलिए मैं इसको डब्ल्यू एक्स वाई नाम दे रहा हूँ। बट एक्चुअली इधर एक्स वेव जो है इस पर्टिकुलर जगह ये, ये वाला जो फॉल है इसका 1.27% या उसके आसपास ही है, इसीलिए आप इसको डब्ल्यू एक्स वाई ऐसा भी मार्क कर सकते हैं। और ये वाला जो वाई होगा, वाई के अंदर नॉर्मली कितना सब वेव रहते हैं, तीन सब wave, A B and C. और इधर मैं पिछला दिन ही टेलीग्राम पे आप लोगों को बता रहा था कि इधर क्या हो रहा है कि मोस्ट प्रोबेबली ये जो है ये एक ट्रायंगल जैसा पैटर्न बन गए हैं और उसके बाद इधर से एक फॉल करेगा। तो ऑब्वियसली उस पर्टिकुलर चीज़ को भी हम छोटा टाइम फ्रेम पे जाकर देखेंगे, लेकिन अभी के लिए मैं इतना बोलना चाहूँगा कि ऐसा तो नहीं कि ये अगर आपका W है, ये X है, ये Y है, Y इतना बहुत नीचे चला आएगा, ऐसा नहीं हो सकता। हो सकता है कि ये 161% का जो लेवल है इसके आसपास चले आए, जो नॉर्मली आते भी हैं। और दूसरा एक लेवल हो सकता है ये 2.618 यानी कि जो 17,698, तो इससे अगर मार्केट नीचे चला गया तो मोस्ट प्रोबेबली ये वाला जो है ये डब्ल्यू एक्स वाई मार्किंग नहीं सही नहीं है, ये वाला जगह पर इधर ही एक्चुअली ये 3 इधर ही खत्म हो गए होंगे, ये वाला 3, देन ये वाला जो 4 है वो इधर हो जाएंगे, एंड देन ये वाला जो 5 जिसका हम अभी एक्सपेक्ट कर रहे हैं वो शायद इधर ही खत्म हो चुके होंगे। अगर ये वाला लेवल को तोड़ दे तो ये एक पॉसिबिलिटी मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ। और ये वाला लो को अगर ये तोड़ देगा तो नेक्स्ट जो टारगेट हो सकते हैं उसके लिए मैं आपको ये वाला जो मार्किंग है इसको हाइड करके नॉर्मली दिखाना चाहूँगा। देखिए अभी जो है मार्केट पे इससे पहले भी हम डिस्कशन कर चुके थे आई थिंक कि ये जो गैप सपोर्ट होते हैं ये बहुत ही एक अच्छा खासा सपोर्ट है। तो नेक्स्ट जो गैप सपोर्ट है वो मोस्ट प्रोबेबली 17,550 के आसपास है, ठीक है, इसका करीब करीब है। तो ये वाला जो लो को अगर ये तोड़ देगा तो नेक्स्ट जो हो सकते हैं मे बी ये आपका 17,550 के आसपास, और, और अगर ये वाला जो 17,550 को भी ये अगर किसी कारण तोड़ दिया तो नेक्स्ट जो है तब हम ये वाला जो फॉल है इसको हम मार्क करके देखने का कोशिश करेंगे कि ये एक्चुअली कौन सी पैटर्न बना रहे हैं। बट अभी के लिए ये वाला जो जगह है इसको थोड़ा और एनालिसिस का जरूरत है। चलिए 5 मिनट का चार्ट पे चलते हैं। तो ये है nifty का 5 मिनट का चार्ट। तो इधर जो मुझे लग रहा था पिछला दिन कि ये मोस्ट प्रॉब्ली ये जो है डब्ल्यू एक्स वाई या A B C, sorry A B C हो गया, सी के अंदर 1 2 3 4 5 है, उसके बाद मार्केट ऐसे जा रहे हैं। तो ये तो पिछला दिन ही हम डिस्कशन कर चुके थे। तो ये वाला जो जगह था मुझे लग रहा था कि ये 1 2 में भी ये आपका थर्ड, ये फोर्थ होगा, देन फिफ्थ होगा, और नेक्स्ट दिन ये अप साइड पे ही खोल गया, तो उसके बाद से ये सेलिंग आया। तो इस पर्टिकुलर जो राइज है इसको अगर आप 5 सबवे मार्क करना चाहेंगे तो मे बी आपका 1 2 इस जगह को थर्ड, इस जगह तक फोर्थ एंड इसको फिफ्थ मार्क करना पड़ेगा। बट अगर आप देखना चाहेंगे तो ये फोर्थ होने का लायक नॉर्मली होना नहीं चाहिए, ये बहुत ही छोटा है। ओके, तो इसको मैं फोर्थ तो मार्क कर सकता हूँ but it will be very odd count. Okay, बहुत ही एक ऑड टाइप का काउंट हो सकते हैं जहाँ पर ज़्यादा से ज़्यादा पैरामीटर को ये ब्रीच कर रहे हैं, इसलिए मैं इसको फोर्थ मार्किंग नहीं कर रहा हूँ। मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि ये वाला जो मार्किंग जो मैं अभी बोल रहा था कि ये ए बी सी या डब्ल्यू एक्स वाई है, यही सही मार्किंग होगा और इधर से मार्केट जो है थोड़ा रिकवर करेगा। बट ये जो 261 का जो लेवल है 15 मिनट का चार्ट पे जाकर जो मैंने दिखाया उसको अगर ये ब्रीच कर दिया देन मे बी नेक्स्ट जो है एक गैप सपोर्ट हो सकते हैं ये 547 या 550 इसके आसपास तक। ओके, और अभी तक मार्केट जो है ये गैप सपोर्ट पे ही ये ज़्यादा समय बीता रहा है, इसीलिए मैं नेक्स्ट जो गैप सपोर्ट है इसके ऊपर भरोसा कर रहा हूँ, क्योंकि मार्केट अगर ये वाला जो गैप्स है इस पर अगर बहुत ज़्यादा देर समय बीता रहे हैं तो नेक्स्ट वाला गैप पे भी शायद वो कर सकते हैं। ये तो हो गया बड़ा टाइम फ्रेम, अभी 1 मिनट का टाइम फ्रेम पे चलेंगे। बट उससे पहले मैं एक चीज़ जो 1 आवर का या 1 डे का टाइम फ्रेम पर भी मैं दिखाना चाहूँगा, वो ये है कि ये वाला जो राइज हो रहे थे जब इधर से इस वाला बॉटम को हम पकड़ पाए थे, राइट, 17 जून का जो बॉटम, उसके बाद हमारा एक्सपेक्टेशन था कि ये ए बी सी या डब्ल्यू एक्स वाई मतलब एक करेक्टिव राइज दे रहे हैं। तो इधर से जो भी है ये 1 2 3 हो, ए बी सी हो, डब्ल्यू एक्स वाई हो, जो भी मार्किंग हो, मैटर ये है कि हम अगर इधर तक पकड़ पाए हैं तो इसके बाद हमको ये लालच करना सही नहीं रहेगा कि इधर से ये वाला एक राइज देगा कि नहीं देगा। तो इधर से जो भी हमारा पोजीशन था मैं ऑलरेडी काट के बैठा हूँ। ओके, और ये आप लोगों के लिए कोई रिकमेंडेशन नहीं है, बट ये मैं बोलना चाहूँगा कि ये वाला जो भी राइज हो सकते हैं, इतना बड़ा राइज जो 2000 पॉइंट का राइज लेने के बाद भी अगर इतना छोटा सा एक राइज देगा कि नहीं देगा, इसके ऊपर भरोसा करना नहीं चाहिए। तो अभी चलिए nifty का 1 मिनट का चार्ट पे चलते हैं और ये वाला जो फॉल है उसको हम एनालिसिस करते हैं और मेरा स्टॉप लॉस पिछले दिन क्यों हिट हुआ, कैसे हिट हुआ, वो भी मैं दिखाऊंगा लाइव। तो इधर देखिए nifty का 1 मिनट का टाइम फ्रेम पे ये तो अप डाउन शुरू हो गया, ओबियसली मार्केट चालू करना स्टार्ट कर दिया। बट इधर से मार्केट जो कर रहे हैं, हमारा एक्सपेक्टेशन था कि इधर से थोड़ा सा और एक लेग बाकी हो सकते हैं आप साइड पे, बट इधर जो एक्चुअली हो गया वो था कुछ इस तरीके से। इधर जो है ये मोस्ट प्रॉब्ली एक ट्रायंगल जैसा बना दिया एंड देन इधर से मार्केट जो है ये हमारा एक्सपेक्टेशन था कि इस जगह तक शायद जा सकते हैं, बट मार्केट ये वाला जो लो है इसके नीचे जब चले आए तो मे बी मार्केट ये उल्टी तरफ आने का प्रयास कर रहे हैं। ये एक पॉसिबिलिटी हो सकते हैं क्योंकि कभी कभी हम इसको 4 मानते हैं कि ये जो है A B C D E हो जाएगा, बट कभी देखा जाते हैं ए है, ये बी पे ट्रायंगल एंड देन ये सी के लिए मार्केट नीचे चले आते हैं, राइट। तब जाकर इधर 4 खत्म होते हैं, देन ये फिफ्थ के लिए जाते हैं, ऐसा होते हैं। तो इधर भी मोस्ट प्रॉब्ली वही चीज़ हो रहे हैं, तो इसीलिए ये वाला जो एक ट्रायंगल है ये बहुत ही क्लियर था।
एंड मुझे ये देखकर बहुत ही खुशी हुआ कि आप लोग जो लोग हमारे चैनल को पर डे फॉलो करते हैं, चाहे वो मेरा स्टूडेंट हो या ना भी हो, आप सबने ये वाला जो ट्रायंगल है इसको अच्छे से पकड़ पाए हैं। तभी जाकर मैं मानता हूँ कि मेरा टीचिंग सक्सेसफुल है, क्योंकि आप लोग भी थोड़ा थोड़ा करके समझ पा रहे हैं, तभी जाकर मेरा इतना मेहनत काम पे आएगा। तो अभी बात यह है कि मार्केट जो इधर से जब नीचे जा रहा था तब हमारा क्या एक्सपेक्टेशन था कि मार्केट जो ऐसा नीचे जा रहा है तो ए बी सी सी पे कितना वेव हो सकते हैं। मोस्ट प्रॉब्ली जो हो सकते हैं, ये अगर ट्रायंगल बी है तो एक दो तीन चार, ये मे भी आपका पाँच जो है ये इस जगह के आसपास तक कहीं हो रहे हैं, तो इसीलिए उसको देखकर मैं ये जगह तक शायद हो रहे हैं, राइट, इस जगह तक हो रहा था। तो मुझे लग रहा था कि मे बी वन टू थ्री फोर और ये जो है ये मे भी आपका फाइव हो गया, देन इधर से मार्केट थोड़ा अप साइड पे एक जा सकते हैं। ओके, ये एग्जैक्टली 261 का लेवल या उससे भी नीचे चला जा सकते हैं, ये वाला पॉसिबिलिटी मेरा एक्सपेक्टेड नहीं था, क्योंकि वो नॉर्मली होता भी नहीं है और जो होता नहीं मैं क्या करूँ। तो इसीलिए मेरा एक्सपेक्टेशन था कि इधर से जाएगा और मैं इधर से एक लॉन्ग इनिशिएट किया था जो बाद में तुरंत ही इधर से मेरा स्टॉप लॉस हिट भी हो गया था और मैं अपडेट भी किया था टेलीग्राम चैनल पे। बट इधर एक चीज़ जो है वो आप लोगों को मैं बताना चाहूँगा, वो ये है कि देखिए मैं इधर से इधर तक कितना पॉइंट, देखिए 17,950 के आसपास या 60 के आसपास से लगभग इस जगह तक भी अगर पकड़ के रखा तो 150 पॉइंट के आसपास ऑलरेडी हम फॉल ले चुके हैं। तो इधर से इस जो 150 पॉइंट्स हम कमा चुके हैं या 140, 120 जो भी आप कमा चुके हैं, उसके अंदर मैं क्या 20 या 25 पॉइंट का रिस्क नहीं ले सकता? मार्केट मतलब तो कैलकुलेटेड रिस्क होता है ना। तो इधर मैं वही चीज़ इनिशिएट किया, 20-25 पॉइंट का रिस्क लिया, वो मेरा हिट हो गया। तो एक्चुअली दिन में ये 150 पॉइंट तो मैंने पा चुका था, बट उसके बाद ये 20-25 पॉइंट का रिस्क लेना चाहिए ही चाहिए, ठीक है, क्योंकि इधर से अगर चला जाता तो आप ये वाला जो पूरा राइज है ये मिस करना भी नहीं चाहते होंगे, तो इसीलिए ये ऐसा छोटा-छोटा रिस्क लेना ही चाहिए मार्केट में। ओके, क्योंकि इससे पिछला दिन जब आप लोग देखेंगे कि इस पार्टिकुलर जगह पे इधर क्या हुआ था, ये सी हुआ था, सी के अंदर मोस्ट प्रोबेबली वन टू थ्री फोर फाइव हुआ था, एंड इधर से ही हम एक लॉन्ग इनिशिएट किए थे, वो सही गया था। तो इधर से ये वाला सही नहीं जाएगा, ये हमारा एक्सपेक्टेड नहीं था। अब नहीं गया तो ठीक है, हम रिस्क लेने के लिए फिर भी तैयार रहना पड़ते हैं, क्योंकि कभी-कभी मार्केट ऐसा राइज भी देगा शार्प, कभी-कभी मार्केट आपको लॉस भी देगा, एंड यही मार्केट का नेचर है। बट आप अगर इधर से कमा पा रहे हैं तो कैलकुलेटेड रिस्क अगर आप लेंगे तो ओवरऑल आप प्रॉफिटेबल ही रहेंगे, क्योंकि मेरा हिसाब से मैं अगर इधर से 100 पॉइंट फिर भी मेरे पास है, आने वाले 2-3 ट्रेड जो है उसमें से एक ना एक ट्रेड तो फिर से मेरा मुझे 150 या 200 पॉइंट या 100 पॉइंट तो देगा ही देगा। तो ओवरऑल ये छोटा मोटा जो लॉसेस है ये मेरे लिए कोई मायने नहीं रखता, ना ही मेरा साइकोलॉजी बिगड़ते है ना ही कुछ। बट ये वाला जो एक लॉस था इसके बाद मार्केट ने जब नीचे चले आ रहा था तो मैंने इधर से ना ही कोई शॉर्ट इनिशिएट किया ना ही फिर से कोई लॉन्ग इनिशिएट किया, क्योंकि इधर से मैं अगर फिर से लॉन्ग या शॉर्ट करूंगा तो मार्केट जो है ये कौन सी दिशा पे जाएगा I am not sure, क्योंकि इतना बड़ा राइज के बाद मार्केट क्या इधर से शार्पली राइज देगा अगर ऊपर गया भी, इस पे मुझे डाउट है। इसीलिए मैंने इधर से ना ही कोई लॉन्ग लिया था और ना ही फिर से शॉर्ट लेने का हिम्मत किया था, क्योंकि ये जो हमारा एक प्रेडिक्टेड लेवल था 161 जो नॉर्मली आ सकते हैं वो तो चला आया। अब उसके बाद क्या होगा वो बोनस होते हैं। मैं उसको पकड़ के जब नहीं रहा हूँ, जैसे जब कंप्लीटली बुक कर चुका था तो उसके बाद फिर से इधर लेने का कोई ज़रूरत नहीं है। अगर इधर से बुक ना करता तो मैं भी ठीक है चलो थोड़ा सा पकड़ के रखते हैं, अलग बात था। बट इधर से जब मैं बुक कर चुका हूँ उधर से मैं फिर से शॉर्ट या लॉन्ग इनिशिएट नहीं करूँगा। यही मेरा ट्रेड मैनेजमेंट, मनी मैनेजमेंट का नॉलेज कहते हैं। और उसके बाद पूरा दिन पे जो भी राइज हुआ या फिर से ऐसा शार्प फॉल हुआ, इसको मैं लेने का कोशिश भी नहीं किया। ओके, तो इसीलिए मेरा money management, psychology, trade management यही कहते हैं कि आपको दिन में एक या मैक्सिमम आपको दो ट्रेड ही लेना चाहिए, उससे ज़्यादा वन मिनट का टाइम फ्रेम पे आपको लेना ही नहीं चाहिए। एटलीस्ट उससे ज़्यादा बहुत ही कम ही होते हैं, ठीक है। तो इसलिए आप चाहे इंटरडे कर रही है, वन मिनट का scalping strategy अप्लाई कीजिए, जो भी कीजिए, आपको किसी भी हालत पे बहुत ज़्यादा ट्रेड इनिशिएट करना नहीं चाहिए। हो सकता है इधर से शॉर्ट इनिशिएट करके मैं ऐसा प्रॉफिटेबल रह पाता, बट फिर भी वो ज़रूरत नहीं था। और उसके बाद मार्केट एक्चुअली एक न्यूट्रल भी हो गया था। ओके, तो कोई खास कुछ प्रॉफिट भी मुझे नहीं दे सकता था। तो ऐसे करके ही वन मिनट का ट्रेडिंग करना चाहिए। तो मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि आप लोगों को मेरा ये वन मिनट का scalping strategy और उसके साथ साथ five minute, पंद्रह minute and one hour then one day का चार्ट जो भी है, इसको मैं जैसे एनालिसिस कर रहा हूँ आप लोगों को सिखाने के लिए, वो पसंद आ रहे होंगे। तो आप लोग काइंडली लाइक कमेंट के माध्यम से, और जो दोस्तों नए जुड़े हैं सब्सक्राइब के माध्यम से हमारे साथ जुड़े रह सकते हैं। इससे आने वाले समय पर भी मैं आप लोगों के लिए नए नए वीडियोस लाते रहूँगा। तो अभी के लिए इतना ही। Thank you and आप सबको मेरा धन्यवाद।